आपका एडजस्टेबल लीवर आपको मिलता है। ट्वेंटी टू का manufacturing date.
Hello YouTube family, welcome back to the channel guys. तो कैसे हैं आप लोग? होपफुली अच्छे होंगे। तो आज का थंबनेल आप सबने देख ही लिया होगा। तो आज आपके लेकर आए हैं all new R T R one sixty four V, वो भी ब्लैक एडिशन कलर, जो कि अभी ट्वेंटी ट्वेंटी टू की नहीं है। तो thanks for C L automobile जिसने मुझे ये बाइक प्रोवाइड की है। तो इस वीडियो में आपको इस बाइक के बारे में फुल डिटेल रिव्यू देंगे और जानेंगे कि कंपनी ने इसमें क्या कुछ चेंज किया है, इसके स्पेसिफिकेशन के साथ इसका On road price और एक्स शोरूम प्राइस भी हमारे वीडियो में आपको पता चल जाएगा। अगर आप वीडियो में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबा दे, क्योंकि ऐसे लेटेस्ट वीडियोस हमारे चैनल पे आते रहते हैं। तो ज़्यादा बात नहीं करते, चलते सीधा बाइक के पास और आपको बाइक दिखाते हैं। चलिए।
तो गाइज़ ये रही all new T V S Apache 164V special edition, जो कि आपके सामने भी प्रेजेंट है, ऑल न्यू 2022 वेरिएंट। तो अभी गाइज़ हम शूट कर रहे हैं गोडाउन में, तो जैसा कि आप देख सकते हैं थोड़ा सा मैनेज कर लेना, लाइट का अगर इशू आ रहा होगा तो। तो बात कर लेते हैं बाइक के बारे में। तो यहाँ पर आपको मिल जाता है कंपनी की तरफ से मैट ब्लैक और ग्लॉसी रेड का कॉम्बो, जो कि आपको फुल एग्रेसिव और लुक में बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग मिलता है। यहाँ पर आपको मिल जाता है आर टी आर 160 का बैजिंग, और नीचे की ओर अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पर आपको मिल जाता है 2022 का मैन्युफैक्चरिंग डेट। तो ऑल न्यू 2022 की ये बाइक है, मैन्युफैक्चरिंग बाइक है। तो अगर आप गिरिडीह या गिरिडीह के आसपास से बिलोंग करते हो और आपको Special Edition लेनी है तो आप हमारे शोरूम में आ सकते हो, C L automobile showroom की डिटेल्स आपको गाइस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे और contact number भी, आप उनसे बात करके गाड़ी को बुक कर सकते हो। तो आज बात करने वाले हैं Special Edition के बारे में कि इसमें क्या-क्या चेंजेस हुए हैं, इसका प्राइस क्या चल रहा है और इसके स्पेसिफिकेशंस क्या है। तो स्टार्ट करेंगे सबसे पहले इसके ऑल ओवर कलर के बारे में। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैट ब्लैक में आपको फिनिशिंग मिल जा रहा है, वो भी आपको टैंक काउल के साथ, जो कि कुछ इतना ज़्यादा एक्सटेंड है जिससे गाड़ी और ज़्यादा एग्रेसिव लग रही है। बीच में आपको मिल जा रहा है ग्लॉसी रेड का रेसिंग का बैज, जो कि आप देख सकते हो। यहाँ पर आपको आर टी आर का लोगो मिल जा रहा है। नीचे की ओर आएंगे तो नीचे की ओर आपको मिल जाएगा एक सिंगल सीट कंपनी की तरफ से, जो कि आपको मिलेगा डुअल टोन कलर ऑप्शन में गाइज। रेड और ब्लैक का कॉम्बिनेशन मिल जाएगा, टी वी एस रेसिंग का बैजिंग मिल जाएगा। और यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पर भी आपको R T R one sixty four V का स्टिकरिंग मिल जाएगा देखने के लिए, जो कि यहाँ पर दिया हुआ है। और इंजन काउल के जस्ट नीचे में आपको रेसिंग स्टिकर्स मिल जाएंगे देखने के लिए। यहाँ पर आपको मिल जाएगा अपाची लिखा हुआ। तो ये ऑल ओवर जितने भी वर्क्स हुए हैं वो सब फाइबर बॉडी में हुए हैं गाइस। और अगर दूर से थोड़ा बाइक को देखें, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, तो बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव दिखती है बाइक, फुल नेकेड में दिखती है, तो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। बात कर लेते हैं इसके फ्रंट सेक्शन के बारे में गाइस। तो सबसे पहले मैं आपको इसका डी आर एल ऑन करके दिखा देता हूँ। तो डी आर एल ऑन होने के बाद लाइट कुछ इस तरह से दिखती है। इसमें आपको company LED headlight setup provide करती है, जो कि आपको स्प्लिट्स में है, एक ऊपर की ओर एक नीचे की ओर है गाइस। और इसमें जो आपको इंडिकेटर्स मिल जाते हैं वो आपको बल्ब में कंपनी प्रोवाइड करती है। इसमें आपको एलईडी इंडिकेटर्स नहीं मिलते हैं दोस्तों। और यहाँ पर बात कर ले ऊपर के साइड में, तो यहाँ पर आपको मिल जाता है नंबर प्लेट लगाने का प्लेसमेंट और यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिल जाता है स्मार्ट कनेक्टिविटी। तो इसमें आपको मिल जाता है गाइस ब्लूटूथ का भी ऑप्शन और स्लीपर क्लच का भी ऑप्शन। तो ऑल पैकेज गाड़ी आपको मिलती है टीवीएस की तरफ से गाइस। बात कर ले इसके नीचे वाले सेक्शन के बारे में गाइस, तो यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको ब्लैक मैट में आपको मिल जाएगा इसका मडगार्ड, टीवीएस लिखा हुआ रेसिंग, और यहाँ पर आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है फ्रंट में गाइस। बात कर ले इसके टायर सेक्शन के बारे में, तो फ्रंट टायर सेक्शन में आपको पहले दिखा दूँ। और यहाँ पर सबसे पहले मेरे को दिख रहा है इसका सुपर मोटो एवीएस, तो उसमें आपको सिंगल चैनल एवीएस मिलता है और टायर साइज आपको मिल जाता है 90 बाई 90 का। और इसका जो पहचान है वो है इसका रेड एलॉय, जो कि आपको 17 इंच का मिलता है गाइस। और फ्रंट डिस्क साइज आपको मिल जाता है 270 एम एम का। और जैसे कि आप देखोगे तो यहाँ पर आपको टीवीएस रेसिंग लिखा हुआ मिल जाएगा एलॉय में, और आपको जो टायर मिलेंगे वो कंपनी के ही टायर मिलेंगे आपको, टीवीएस के ही टायर मिलेंगे आपको गाइस। बात कर ले इसके रेयर सेक्शन के बारे में, तो सबसे पहले मैं आपको इधर से दिखाना चाहूँगा इसका एक सारी गार्ड जो कि आपको कंपनी प्रोवाइड करती है। इसमें आपको जो पीछे में आपको जो फीमेल फुटरेस्ट मिलता है सिंगल, वो नहीं मिलता है आपको, दोनों तरफ एक दोनों साइड वाले फुटरेस्ट मिल जाते हैं पीछे की ओर। यहाँ पर आप टायर हगर, और यहाँ पर कंपनी आपको डुअल डिस्क प्रोवाइड करती है, तो यहाँ पर भी आपको एक डिस्क मिल जाता है गाइस। रेयर टायर सेक्शन के बारे में बात करें तो वो आपको मिल जाता है 110 बाई 80 का, और 17 इंच के आपको रेड अलॉय मिल जाते हैं गाइस, जैसे कि आप देख सकते हो। और यहाँ पर बात कर ले इसके पीछे के सस्पेंशन के बारे में, तो वो आपको मिल जाता है मोनो शॉक अब्जॉर्बर, जो कि आप देख सकते हो। पीछे में आपको मिल जाता है ब्यूटीफुल सा इसका ग्रैब ग्रिल, जो कि आपको बैटमैन लुक में मिलता है, जैसे कि आप देख रहे होगे। यहाँ पर आपको LED tail lamp company provide करती है। यहाँ पर आपको टेल आईडी थोड़ा सा एक्सटेंड में मिलता है, दो इंडिकेटर्स मिल जाते हैं बल्ब में। नीचे की ओर आपको नंबर प्लेसमेंट लगाने के लिए जगह मिल जाता है। यहाँ एक रिफ्लेक्टर और राइट टू लेफ्ट दो रिफ्लेक्टर आपको कंपनी और प्रोवाइड करती है दोस्तों। बात कर लें इसके सीट के बारे में, तो मैंने जैसे कहा था आपको सिंगल सीट मिलती है और आपको जो सीट हाइट मिलती है वो आपको 800 mm का मिल जाता है गाइस। तो तो शॉर्ट राइडर्स के लिए भी इजी टू राइड होगा इसे राइड करना। और यहाँ पर टैंक कैपेसिटी के बारे में बात करें तो आपको 12 लीटर का टैंक कैपेसिटी मिलता है। और यहाँ पर आप प्लेसमेंट देखोगे लॉक की तो थोड़ी सी साइड में है, आप जैसा देख सकते हो, तो गाड़ी और ज़्यादा बल्कि दिखने लगी है। अब बात कर लेते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में गाइस, जो कि आप देख सकते हो फुल्ली डिजिटल में आपको कंपनी प्रोवाइड करती है दोस्तों। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले गियर अप और एक हाई अपाची लिखा हुआ मिल जाएगा, ब्लूटूथ मिल जाएगा, गियर इंडिकेटर्स मिल जाएंगे, आरपीएम मीटर मिल जाएगा और एवरेज स्पीड। इसमें आपको बहुत सारे मोड्स भी मिलते हैं दोस्तों, तो वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। यहाँ आपको टाइम मिल जाएगा, लो फ्यूल इंडिकेटर मिल जाएगा। तो ये जो मोड्स हैं, यहाँ पर जो मोड्स हैं वो यहाँ से चेंज होते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। अभी अर्बन मोड आ गया है और यहाँ पर स्पोर्ट मोड है, आपका रेनिंग मोड है। तो बहुत सारे मोड्स मिलते हैं जिससे आप कंफर्टेबली राइड कर पाओगे। और इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी मिलती है दोस्तों। और यहाँ पर बात कर लें इसके की के बारे में, तो की आपको कंपनी कुछ इस तरह से प्रोवाइड करती है। पीछे की ओर आपको मिल जाएगा अपाची का लोगो और आगे की ओर आपको मिल जाएगा टीवीएस लिखा हुआ। तो बहुत ही अच्छा एक प्रोडक्ट की आपको मिलता है दोस्तों। यहाँ पर बात कर ले इसके लाइट के बारे में, तो इसका जो लाइट का थ्रो है वो भी कंपनी आपको बहुत ही अच्छा प्रोवाइड करती है, जैसे कि आप देख सकते हो। और यहाँ पर मैं इसका लो भी मैं आपको दिखा दूँ तो वो शायद फुल ऑन करने से ही चालू होता होगा, गाड़ी स्टार्ट करने से। यहाँ पर आपको आई बटन का भी स्विच मिल जाता है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा, उससे आप ट्रिप सेट कर सकते हो। यहाँ पर आपका हो गया लो बीम, हाई बीम, ये इंडिकेटर्स हो गए गाइस। और नीचे की ओर आपको मिल जाता है हॉर्न। तो हॉर्न इसका बहुत ही ज़्यादा लाउड है। तो हॉर्न का जो प्लेसमेंट है गाइस वो टैंक के ऊपर की ओर है, अगर आपको दिख रहा होगा तो आप जैसा देख सकते हैं यहाँ पर है, इस जगह में आपको हॉर्न मिल रहा है। तो सिंगल हॉर्न कंपनी आपको प्रोवाइड कर रही है दोस्तों। और यहाँ पर सबसे जो मेरा फेवरेट है वो है इसका जो क्लच है, वो आपका एडजस्टेबल लीवर आपको मिलता है। आपके हैंड के हिसाब से आप उससे कंफर्टेबली सेट कर सकते हो। वन टू थ्री आपको मोड्स मिल जाते हैं उसमें। तो बहुत ही अच्छा फीचर है ये एक हमारे Special Edition में। और यहाँ पर आपको दोनों तरफ वो चीज़ देखने के लिए मिल जाएगी। यहाँ पर आपको किल स्विच मिल जाता है दोस्तों, यहाँ पर एक मोड बटन मिल जाता है। ये आपका रहा लाइट ऑन करने का, जैसे कि मैंने कहा था। तो लाइट अभी भी नीचे का ऑन है, गाड़ी ऑन करने के बाद होपफुली हमको लगता है कि ऊपर का भी जलेगा, तो वो भी मैं जल्दी आपको ऑन करके दिखाऊंगा। और नीचे की ओर आपको मिल जाता है सेल्फ। कंपनी इसमें आपको किक प्रोवाइड नहीं करती है दोस्तों। तो ये तो बात हो गई all design, all instrument cluster और लुक्स के बारे में। अब बात कर लेते हैं इसके मेन इंजन के बारे में दोस्तों।
इसमें आपको मिल जाता है 160 सीसी का engine, S I four stroke oil cooled, single cylinder B S six compliant, maximum P S आपको मिल जाता है 17.63 पी एस और मैक्सिमम टॉर्क आपको मिल जाता है 14.73 एन में। नीचे की ओर आपको मिल जाएगा इंजन कॉल पे आर टी आर एफ आई लिखा हुआ है और यहाँ पर आपको मिल जाएगा हाइपर ई ईओच लिखा हुआ और यहाँ पर आपको इंजन काउल कुछ इस तरह से दिख जाएगा। यहाँ पर आपको मिल जाएगा लेग गार्ड, यहाँ पर आपको मिल जाएगा जो गियर है वो नंबर्स ऑफ गियर्स आपको फाइव मिल जाएंगे गाइस, और वन डाउन फोर अप। यहाँ पर आपको साइड स्टैंड सेंसर मिल जाएगा देखने के लिए, जैसे कि आप देख सकते हैं। आपको कट ऑफ सेंसर भी कंपनी इसमें प्रोवाइड कर देती है। और ये तो बात हो गई ऑल ओवर इसके
इंजन स्पेसिफिकेशन और डिज़ाइन के बारे में गाइस। अब बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में गाइस। तो इसका जो प्राइस है वो एक्स शोरूम हमारे गिरिडीह में चल रहा है one lakh twenty four thousand seven hundred fifty five के करीब में। और अगर अब बात कर ले इसके on road price के बारे में गाइस, तो वो चल रहा है हमारे सिटी में one lakh forty eight thousand one hundred ninety five के करीब में गाइस। तो अगर आपको ये गाड़ी लेनी है और आप अब गिरिडीह या झारखंड से बिलोंग करते हो इसके आसपास से, तो आप यहाँ पर आके गाड़ी को विज़िट कर सकते हो दोस्तों। तो होपफुली गाइज आज का रिव्यू आपके लिए ज़रूर बेनिफिशियल हुआ होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो एक लाइक एक कमेंट ज़रूर करें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब के लिए बाय एंड टेक केयर दोस्तों।